Hello friends, welcome to my study feed channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है 18वीं AsianGames 2018। दोस्तों, इसके पहले मैं AsianGames के हिस्ट्री के बारे में फुल डिटेल में बता चुकी हूँ, इसे आप प्लेलिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिए। दोस्तों, जैसा कि 18वें AsianGames 2018 का आयोजन इंडोनेशिया के दो शहर जकार्ता और पालेमबांग में हुआ, ठीक है। और सड़सठ साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि जहाँ पे दो शहरों ने मेजबानी की है, यानी दो शहरों में आयोजन किया गया है, ठीक है, जकार्ता और पालेमबांग। दोस्तों, आपके मन में सवाल ये उठता होगा कि 18वें AsianGames इंडोनेशिया के दो शहर जकार्ता और पालेमबांग में हुआ है, तो 17वें AsianGames का आयोजन कहाँ हुआ था? तो सत्रहवें AsianGames का आयोजन इंचियोन में हुआ था 2014 में, ठीक है। तो हम यहाँ टॉपिक है मेरा 2018 AsianGames के बारे में। तो इसका आयोजन जकार्ता और पालेमबांग में हुआ था, दो शहरों में। और किस स्टेडियम में हुआ था? तो गोलेरा बुंग कर्लो स्टेडियम, ठीक है, जिसको शॉर्ट में जीबीके स्टेडियम भी बोलते हैं, ठीक है। और जो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति का नाम था सुकर्णो, उन्हीं के नाम पर इस स्टेडियम का नाम गोलेरा बुंग कर्लो स्टेडियम रखा गया, ठीक है। यदि यहाँ पूछा जाए कि किस स्टेडियम में हुआ था तो गोलेरा बुंग कर्लो स्टेडियम, ठीक है। 18 अगस्त से 2 सितंबर के बीच में ये हुआ था आयोजन। मसाल दौड़ आरंभ, दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट यह है कि 18वीं AsianGames में ही मसाल दौड़ का आरंभ हुआ था AsianGames में, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और इसमें 45 देश भाग लिए थे और 1465 इसमें स्पर्धाएं शामिल हुआ था। तो मेन टॉपिक पे आते हैं कि मसाल जलाई गई, किसने मसाल जलाया AsianGames 2018 में? सुश्री सुसंती, ठीक है। मसाल किसने जलाया? सुश्री सुसंती ने। और इंडोनेशिया की पहली गोल्ड मेडल पाने वाली बैडमिंटन खिलाड़ी है, ठीक है। सुसंती कहाँ की थी? इंडोनेशिया की पहली गोल्ड मेडल पाने वाली बैडमिंटन खिलाड़ी थी जिन्होंने मसाल जलाई। 2018 के AsianGames के अठ-, अ, मोटो क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया, ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है मोटो, एनर्जी ऑफ एशिया, ठीक है। और नेक्स्ट है शुभंकर। दोस्तों, जैसा कि 2018 के AsianGames में 3 शुभंकर थे, जो पहली बार 3 शुभंकर को लिया गया है। इसमें भिन्न भिन्न काका अतुंग, भिन्न भिन्न एक पक्षी से लिया गया है, काका गेंडा से लिया गया है, अतुंग हिरण के प्रतीक से लिया गया है। पहली बार इसमें 3 शुभंकर शामिल किया गया है। ये शुभंकर वेरी इंपॉर्टेंट है।
आने वाले सभी एग्जाम के लिए। ध्वजवाहक में ओपनिंग सेरेमनी यानी उद्घाटन समारोह में नीरज चोपड़ा भाला फेंक से रिलेटेड है। और क्लोजिंग सेरेमनी यानी समापन समारोह में रानी रामपाल हॉकी, ठीक है। तो दोस्तों ये ध्वजवाहक जो opening ceremony and closing ceremony में नीरज चोपड़ा एंड रानी रामपाल है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट है उद्घाटन यानी 2018 के AsianGames का उद्घाटन किसने किया? तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति ने इसका उद्घाटन किया, जिसका नाम था जोको विडोडो, ठीक है। और समापन किसने किया? अहमद अल फहाद अल सबाह, जो ओसीए के अध्यक्ष हैं। ओसीए यानी Olympic काउंसिल ऑफ एशिया। जैसे कि Olympic समस्त गेमों के लिए, Olympic के लिए ओ आईओसी होता है, Olympic गेमों को संचालन के लिए सभी कार्यभार के लिए, उसी तरह एशियाई गेमों के संचालन के लिए सभी कार्यभार के लिए ओसीए होता है, यानी Olympic काउंसिल ऑफ एशिया, ठीक है, जिसका गठन 1982 में हुआ था, ठीक है, और जिसका मुख्यालय है, है कुवैत के शहर हवाली में, ठीक। और नेक्स्ट है पहली बार 2018 के एशियाई गेम्स में किन खेलों को शामिल किया गया? तो ई स्पोर्ट्स, पहला है ई स्पोर्ट्स और दूसरा है कैनल पोलो, ठीक है। और ई स्पोर्ट को 2022 के AsianGames में मुख्य खेल के रूप में शामिल किया जाएगा। दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट बन सकता है कि AsianGames में 2018 के AsianGames में पहली बार किन खेलों को शामिल किया गया, तो ई स्पोर्ट और कैनल पोलो को, ठीक है। दोस्तों भारतीय टीम के नेतृत्व में शुरू से लास्ट तक 2018 के AsianGames में सेफ डी मिशन बृजभूषण नेतृत्व करते रहे शुरू से लास्ट तक, ठीक है। नेक्स्ट है AsianGames 2018 के मेडल में स्थान देश, AsianGames में किस देश का कौन सा स्थान है? दोस्तों यहाँ पे चीन प्रथम स्थान पर रहा, जापान दूसरे स्थान पर, दक्षिण कोरिया तीसरे और भारत आठवें स्थान पर। चीन प्रथम स्थान पर 132 गोल्ड, 92 सिल्वर, 65 रजत, टोटल दो सौ नवासी मेडल के साथ प्रथम स्थान पर, ठीक है। जापान 75 गोल्ड, 36 सिल्वर, 74 रजत, टोटल 205 मेडल के साथ दूसरे स्थान पर। दक्षिण कोरिया उनचास गोल्ड, अंठावन सिल्वर, 70 रजत, टोटल 177 मेडल मेडल के साथ तीसरे स्थान पर। और भारत जो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए आठवें स्थान पर रहा, ठीक है, भारत किस स्थान पर? आठवें स्थान पर रहा। और ये 15 गोल्ड, 24 सिल्वर, 30 रजत के साथ उनहत्तर पदक के साथ ये आठवें स्थान पर रहा।
अब मैं बात करती हूँ भारत के विभिन्न पदकों के बारे में, कौन आ, किस किस स्पोर्ट्स में कौन कौन मेडल प्राप्त किया। दोस्तों जैसा कि इसका स्थान जो 18वें एशियाई गेम्स में आठवां स्थान था, यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि 18वें एशियाई गेम्स में भारत का स्थान कौन सा था, तो आठवां स्थान। और इसमें 15 गोल्ड, 24 सिल्वर, 30 रजत के साथ उनहत्तर पद उनहत्तर कुल पदक इन्होंने यानी भारत देश ने प्राप्त किया था। तो यहाँ क्वेश्चन इसमें भी बन सकता है कि 2018 के AsianGames में भारत ने कुल कितने पदक प्राप्त किए, तो उनहत्तर, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, पंद्रह चौबीस तीस यानी पंद्रह गोल्ड, चौबीस सिल्वर, तीस रजत, कुल उनहत्तर पदक, ठीक। उन्नीस सौ इक्यावन में पंद्रह गोल्ड, फिर बराबरी 2018 में की। दोस्तों पहले पंद्रह गोल्ड उन्नीस सौ इक्यावन के बाद पहली बार आया है 2018 में। पंद्रह गोल्ड दो हज़ार इक्यावन में जो प्रथम AsianGames हुआ था तब प्राप्त किया था भारत देश ने। उसके बाद इसकी बराबरी 2018 में भारत ने किया। यह भारत का एशियन खेलों के इतिहास में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है और इससे पहले 2010 में सबसे ज़्यादा पदक पैंसठ पदक प्राप्त किया था। तो ये जो उनहत्तर पदक 2018 में भारत ने प्राप्त किया है, ये अब तक के AsianGames के इतिहास में सबसे ज़्यादा पदक है, ठीक है। और भारत में विभिन्न खेलों में कौन कौन से पदक प्राप्त किए हैं, तो एथलेटिक्स में सात गोल्ड, दस सिल्वर, दो ब्रॉन्ज मेडल, टोटल उन्नीस मेडल प्राप्त हुआ है, ठीक है। और शूटिंग में दो गोल्ड, चार सिल्वर, तीन ब्रॉन्ज, टोटल नौ मेडल। रेसलिंग में दो गोल्ड, इसमें एक भी सिल्वर नहीं, एक ब्रॉन्ज, टोटल तीन मेडल, ठीक है। और ब्रिज में एक गोल्ड, सिल्वर एक भी नहीं, दो ब्रॉन्ज, टोटल तीन मेडल, ठीक है। लॉन टेनिस में एक गोल्ड, जीरो सिल्वर, दो ब्रॉन्ज, टोटल तीन, ठीक है। और रोइंग में एक गोल्ड, जीरो सिल्वर, दो ब्रॉन्ज, टोटल तीन, यानी कि ब्रिज, लॉन टेनिस, रोइंग तीनों में सेम सेम है, ठीक है। एक एक गोल्ड पाए हैं और एक भी सिल्वर नहीं, दो दो ब्रॉन्ज मेडल, यानी टोटल तीन तीन पाए हैं। और बॉक्सिंग में एक गोल्ड और एक ब्रॉन्ज बस पाया है, टोटल दो, यहाँ पे एक मिस्टेक से हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ सबसे ज़्यादा पदक किस स्पोर्ट्स में मिला है इसको, एथलेटिक्स में सात गोल्ड, दस सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल के साथ उन्नीस टोटल मेडल इसने एथलेटिक्स में प्राप्त किया है। और फिर शूटिंग में नौ टोटल मेडल प्राप्त किया है। तो इसको विशेष रूप से ध्यान दीजिए, ये भी पूछ सकता है कि 2018 के AsianGames में सबसे ज़्यादा पदक किस गेम में प्राप्त हुआ था, तो ये क्या है, एथलेटिक्स में, ठीक है, उन्नीस टोटल।
अब चलिए जानते हैं इन सभी स्पोर्ट्स में क्यों कि, कौन कौन से खिलाड़ी को ये अवार्ड मिला। तो एथलेटिक्स में सात गोल्ड मिला है, जिसमें से नीरज चोपड़ा हरियाणा के थे और इन्होंने भाला फेंक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड हासिल किया और भाला फेंक में गोल्ड दिलाने वाले एकमात्र खिलाड़ी बने नीरज चोपड़ा। दोस्तों नीरज चोपड़ा वेरी इंपॉर्टेंट है। और तजिंदर पाल सिंह साठ फुट गोला फेंक में गोल्ड हासिल किए। मंजीत सिंह 800 मीटर दौड़ में, जिनसन जॉनसन 1500 मीटर दौड़ में। भारतीय महिलाओं की टीम ने चार गुरु 400 मीटर दौड़ में, जिसमें से हिमा दास, एम एस पुअम्मा यानी एम आर पुअम्मा, सरिता बेन गायकवाड़, विस्मय कुरोत आदि शामिल थी। अरपिंदर सिंह ट्रिपल जंप में और स्वप्ना वर्मा प्रथम भारतीय हेप्टाथलॉन स्वर्ण पदक विजेता बनी। दोस्तों ये, ये प्रथम है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रथम भारतीय हेप्टाथलॉन स्वर्ण पदक विजेता एशियाई गेम में कौन है? तो स्वप्ना वर्मन, ठीक ना, ये इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है शूटिंग में दो गोल्ड मेडल, राही सरनोबत, राही सरनोबत निशानेबाजी में 25 मीटर पिस्टल शूटिंग प्रतियोगिता में इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया। राही सरनोबत ने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली एकमात्र निशानेबाज बनी, ठीक है ना। यानी गर्ल्स में राही सरनोबत ने निशानेबाजी में 25 मीटर पिस्टल शूटिंग प्रतियोगिता में गोल्ड हासिल किया। ये एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली एकमात्र निशानेबाजी बनी राही सरनोबत। और दूसरा कौन है जो शूटिंग में गोल्ड मेडल हासिल किए हैं पुरुषों में? सौरभ चौधरी, ठीक है, मेरठ उत्तर प्रदेश से हैं ये। और 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल पाए हैं और देश के सबसे युवा एशियाई गोल्ड विजेता भी बने 16 वर्ष की उम्र में इन्होंने, सौरभ चौधरी, ठीक है ना। इसके पहले जसपाल राणा थे, ठीक है। दोस्तों ये सौरभ चौधरी, राही सरनोबत दोनों वेरी इंपॉर्टेंट है। सौरभ चौधरी, यदि आप पूछेगा कि एशियाई खेलों में देश के सबसे युवा एशियाई गोल्ड मेडल विजेता कौन है तो सौरभ चौधरी। 16 वर्ष की उम्र में इन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल हासिल किया, ठीक है। और राही सरनोबत जो है एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली एकमात्र निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला बनी। रेसलिंग में दो गोल्ड मेडल प्राप्त किए। पहला है बजरंग पुनिया पुरुषों में पैंसठ के जी फ्री स्टाइल में। 18वें एशियाई गेम्स में भारत को सबसे पहला गोल्ड मेडल दिलाया, यानी 18वें एशियाई गेम्स जो हुआ उसमें भारत की तरफ से पहला गोल्ड मेडल किसने प्राप्त किया? तो बजरंग पुनिया ने प्राप्त किया, ठीक है।
विनेश फोगाट, ठीक है, विनेश फोगाट जिसके नाम से आप लोग परिचित होंगे, गी-, गीता फोगाट या बबीता फोगाट की सिस्टर हैं ये भी। इन्होंने हर, ये हरियाणा की हैं और 50 के जी फ्री स्टाइल में गोल्ड हासिल की। भारत की पहली वोमेन रेसलर बन गई जिसने AsianGames में गोल्ड जीता। ठीक है, AsianGames में गोल्ड जीतने वाली पहली रेसलर कौन बनी? विनेश फोगाट, वो भी 2018 के AsianGames में। ठीक है, 50 के जी फ्री स्टाइल में। ये भी पूछ सकता है कि किस कितने भार वर्ग में, तो 50 के जी भार वर्ग में फ्री स्टाइल में। ठीक है, और बजरंग पुनिया 65 के जी फ्री स्टाइल में। ठीक, नेक्स्ट है बॉक्सिंग में एक गोल्ड मेडल बस पाया, इसमें है अमित पंघाल। ठीक है, 49 के जी वर्ग में। ठीक है, बॉक्सिंग में 2018 AsianGames में ओनली वन गोल्ड मेडल मिला, वो भी कौन प्राप्त किया? अमित पंघाल 49 के जी वर्ग में। दोस्तों ये अमित पंघाल वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि एक ही गोल्ड मेडल बॉक्सिंग में प्राप्त हुआ है, वो भी अमित पंघाल ने 49 के जी वर्ग में। और फाइनल में रियो डी जेनेरियो जो 2016 में Olympic हुआ था उसमें उसके गोल्ड मेडलिस्ट हसन बाग को इन्होंने हराया था। ठीक है, तो अमित पंघाल को विशेष रूप से याद कर लीजिए। तो फिर है नेक्स्ट है 18वीं एशियाई खेलों की मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर। दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन जरूर पूछ सकता है कि 18वें एशियाई खेलों की मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन है? तो रिकाको इकी एक महिला है और इस 67 साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि यह अवार्ड किसी महिला को मिला है। यानी जब से AsianGames स्टार्ट हुआ है तब से पहली बार यह अवार्ड किसी महिला को मिला है 2018 के एशियाई गेम में। ठीक है, तो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन है? रिकाको इकी। ठीक है, इन्होंने 6 स्वर्ण 2 रजत पदक, कुल 8 पदक जीती। ठीक है, बैडमिंटन में एक रजत एक कांस्य पदक मिला, इसमें पीवी सिंधु रजत पदक प्राप्त की और पहली भारतीय फाइनल तक पहुंचने वाली महिला बनी पीवी सिंधु। ठीक है, और साइना नेहवाल महिला एकल में कांस्य पदक। घुड़सवारी में एक रजत वनली प्राप्त हुआ जिसमें से फवाद मिर्जा है रजत पदक पाने वाली। दोस्तों ये घुड़सवारी, यहाँ पे एक क्वेश्चन इस प्रकार भी पूछ सकता है कि फवाद मिर्जा किस गेम से रिलेटेड है, तो घुड़सवारी से, यानी किसी भी, जैसे कि अमित पंघाल को ही सोच लीजिए, जैसे कि पूछ सकता है अमित पंघाल किस खेल से रिलेटेड हैं, तो बॉक्सिंग से। इस प्रकार का भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए बहुत ध्यान से सभी को अपने माइंड में सेट कर लीजिए। ब्रिज इवेंट में 2 गोल्ड प्राप्त किया है, उसमें 2 हैं प्रणव वर्धन और शिवनाथ सरकार। ठीक है।
और टेनिस में स्वर्ण डबल में, डबल्स में रोहन बोपन्ना दिविज शरण ने प्राप्त किया और महिला सिंगल्स में अंकिता रैना कांस्य पदक प्राप्त किए। ठीक है दोस्तों, अंकिता रैना इस टाइप से पूछ सकता है, अंकिता रैना किस खेल से रिलेटेड है, तो टेनिस से रिलेटेड है। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं और इन्होंने टेनिस में कांस्य पदक प्राप्त किया। पुरुष की डबल ट्रैप प्रतिस्पर्धा में रजत पदक हासिल किया शार्दुल विहान ने। टेबल टेनिस में कांस्य पदक प्राप्त किया भारत देश की तरफ से। कबड्डी में पुरुष टीम कांस्य पदक प्राप्त की और महिला टीम रजत पदक। नौकायन में स्वर्ण पदक भारत देश ने प्राप्त किया और एशियाई खेल 1990 से खेले जा रहे सेपक टकरा खेल में पहली बार भारत की पुरुष सेपक टकरा टकरा टीम ने कांस्य पदक जीता। यानी एशियाई खेल में जो सेपक टकरा खेल है वो 1990 में 90 से खेला जा रहा है, जिसमें पहली बार कोई पदक इस खेल में 2018 के AsianGames में कांस्य पदक जीता। ठीक है, सेपक टकरा टीम ने पहली बार जीता कांस्य पदक। ठीक है, और नेक्स्ट है कबड्डी जो है एशियाई खेलों में 1990 में जो हमारा कबड्डी है वो भी 1990 में बीजिंग चीन में शामिल किया गया। ठीक है, तो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि कबड्डी को एशियाई खेल में कब शामिल किया गया, तो 1990 में बीजिंग चीन में शामिल किया गया और तब से इसमें भारत लगातार 7 स्वर्ण पदक प्राप्त किया है। ठीक है, कबड्डी में। तो सेपक टकरा भी 1990 से खेला जा रहा है और खेला जा रहा है एशियाई खेल में, और जबकि कबड्डी को शामिल किया गया एशियाई खेल में 1990 से, तब से 7 बार लगातार स्वर्ण पदक जीता है कबड्डी में। ठीक है, तो दोस्तों ये था 18वीं AsianGames 2018 के बारे में पूरा हर एक टॉपिक के बारे में क्लियर डिटेल में बताया गया है, जिससे इससे रिलेटेड यदि आने वाले किसी भी एग्जाम चाहे KVS, NVS, UP, TGT, PGT, अन्य राज्य के TGT, PGT and LTgrad हो गया, डाइट हो गया, किसी भी एग्जाम में AsianGames 2018 के बारे में यदि कोई क्वेश्चन आता है तो इससे बाहर नहीं आ सकता है। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं Physicaleducation से रिलेटेड जो आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे कि एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, इंजरीज, फिजियोलॉजी, इन सब के बारे में महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में मैं वीडियो लाने वाली हूँ। तो दोस्तों यदि Physicaleducation से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मैं उसका डाउट जरूर क्लियर करूँगी। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके और उन तक भी ये जानकारी वो भी प्राप्त कर सके। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो आगे अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।